नया काम करने वाले हर व्यक्ति को ये दुनिया याद रखती है और उसका नाम इतिहास में दर्ज हो जाता है। जी हाँ, इतिहास में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक ऐसी Brand स्ट्रेटेजी जहां पर एक कंपनी अपने consumer के बिहेवियर को समझ के डिफरेंट डिफरेंट साइकोलॉजी वाले consumer के मन में अपने brand की एक छाप बना देती है और हर तरह के consumer को अपने product सेल करने में सक्षम होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. और इतना ही नहीं, consumer की साइकोलॉजी को समझ के अपने खुद के brand के कॉम्पिटिटिव brand market में उतार देती है, जिसकी वजह से price conscious consumer, brand conscious consumer and quality conscious consumer के मन में एक छाप बना के अपने product को आसानी से बेच देती है। लेकिन उससे पहले समझना जरूरी है कि consumer के मन में अपने product के प्रति brand क्रिएट करने का फार्मूला आया कहां से। 1810 में brand का मतलब था एक पहचान चिन्ह जो जानवरों पर लगाया जाता था ताकि उनके जानवर की ठीक से पहचान हो सके। और 1827 में पहली बार brand का प्रयोग किसी product को बेचने के लिए उसकी पहचान बनाने के रूप में किया गया और वहां से शुरुआत हुई किसी भी product को market में brand के रूप में लॉन्च करने की। जैसे जैसे समय में परिवर्तन होता गया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का युग आने लगा और 20वीं शताब्दी में एक तरह से brand की होड़ लग गई। बहुत सारे brand अपने product को market में बेचने के लिए पहचान चिन्ह के रूप में brand का इस्तेमाल करने लगे ताकि वो अलग-अलग consumer के मन में एक पहचान बना सके। आज जिस brand के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं, उस brand ने किस तरह से consumer की साइकोलॉजी को समझा, brand conscious, price conscious and quality conscious के मन में एक ऐसा स्थान बनाया जिसकी वजह से एक बहुत बड़े market share को उन्होंने कैप्चर कर लिया। तो ये कहानी शुरू होती है जर्मनी के एक छोटे से गांव के घर में बने एक बाथरूम से। 20 वर्ष का एक युवक अपने मन में एक सपना बनाता है कि मुझे जूता बनाना है और ऐसा जूता कि पूरे देश का हर खिलाड़ी उसी कंपनी का, उसी brand का और एडोल्फ डेस्लर द्वारा बनाए गए जूते को पहनकर परफॉर्म करे। इसके लिए एडोल्फ डेस्लर ने अपने भाई Rudolf Dassler का सहारा लिया। उन दोनों ने मिलकर काम शुरू किया और एक brand की स्थापना की और उन्होंने बनाया डेस्लर शू। दोनों भाई मिलकर अपने जूते खिलाड़ियों को पहनाते थे और ये जानने का प्रयास करते थे कि उनके बनाए हुए जूते में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या सुधार किया जाना चाहिए और कौन से खेल में किस तरह के जूते का डिज़ाइन होना चाहिए। और इस बात को समझते हुए उन्होंने अलग-अलग खेल के लिए अलग-अलग जूते बनाने का निर्णय लिया।
कई खिलाड़ियों ने अलग-अलग सुझाव दिए। कुछ खिलाड़ियों ने सुझाव दिया कि डैसलर ऐसे जूतों का निर्माण करो जिसको पहनने के बाद कोई भी आसानी से गीली मिट्टी या घास पर खेल सके और उसके पैर मजबूती से जम जाएं। दोनों भाइयों ने खिलाड़ियों की समस्या को समझा और पहली बार स्टड वाले जूते बनाए, ऐसे जूतों का निर्माण किया जिसको पहनकर आसानी से गीली मिट्टी पर या घास में दौड़ा जा सके, जिसकी वजह से खिलाड़ियों के मन में उनके जूते की लोकप्रियता तेजी से बढ़ गई। जूतों की लोकप्रियता बढ़ने के साथ-साथ दोनों भाइयों का व्यापार भी तेजी से बढ़ने लगा और बढ़ते हुए व्यापार को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने एक फैक्ट्री लगाई। धीरे-धीरे समय बीतता गया, जूतों की लोकप्रियता बढ़ती चली गई और 1928 में एम्स्टर्डम में जब ओलंपिक हुए तो बहुत सारे players ने उन डैसलर जूतों को पहनकर परफॉर्म किया, जिसकी वजह से डैसलर बंधुओं की डिमांड बहुत बढ़ गई। फिर 1936 में जब बर्लिन में ओलंपिक हुए तो उस समय एक प्लेयर ने डैसलर जूतों को पहनकर 4 गोल्ड मेडल जीते, जिससे लोकप्रियता चरम सीमा तक पहुंच गई। डिमांड बढ़ गई, व्यापार बढ़ गया, तो दोनों भाइयों में आपसी घरेलू विवाद हुआ, जिसकी वजह से उन दोनों ने अलग-अलग काम करने का निर्णय लिया। लेकिन उस समय समस्या ये थी कि डैसलर जूते का brand कौन ले, और दोनों ने मिलकर निर्णय किया कि दोनों में से कोई भी डैसलर शब्द का प्रयोग brand के रूप में नहीं करेगा। एडोल्फ डैसलर ने एडिडास की स्थापना की और Rudolf Dassler ने प्यूमा की स्थापना की। और जब दोनों भाइयों के brand market में ठीक से स्थापित हो गए तो उनके आपसी विवाद भी खत्म हो गए। दोनों ने मिलकर market share को कैप्चर करने के लिए अलग-अलग स्ट्रेटेजी अपनाई। price कॉन्शियस शूज निकाले, brand कॉन्शियस consumer के लिए एक्सपेंसिव शूज निकाले और क्वालिटी कॉन्शियस consumer के लिए ड्यूरेबल शूज निकाले, जिसकी वजह से तीनों तरह के consumer के मन में उन्होंने एक अलग पहचान बना ली। जबकि दोनों brand एक ही परिवार के थे, उसके बावजूद भी brand कंपटीशन का फायदा दोनों भाइयों ने लेना शुरू कर दिया। जब एडिडास एंड प्यूमा दोनों ही व्यापार में एक चरम सीमा पर थे, एक बहुत बड़े market share को लीड कर रहे थे, ठीक उसी समय एक और brand एक बहुत बड़े market share को लीड कर रहा था और वो brand है reebok. एडिडास ने 11.8 बिलियन डॉलर reebok को दिया और एक बहुत बड़ा consumer बैंक खरीद लिया। तो इस स्ट्रेटेजी से हमें ये पता लगता है कि अगर आप अपने product को लेकर एक बहुत बड़े market share को लीड करना चाहते हैं, कैप्चर करना चाहते हैं, तो price conscious, brand conscious and quality conscious होने वाले consumer को कैप्चर करें। और उसका प्रोसेस है कि डिफरेंट डिफरेंट price सेगमेंट में अपने product market में लॉन्च करें, ताकि वो लोग जो price कॉन्शियस हैं उसको आप आसानी से कैप्चर कर सकें, और जो लोग क्वालिटी कॉन्शियस होते हैं उनके लिए एक सुपीरियर क्वालिटी product market में सेपरेटली लॉन्च करें, और जो लोग brand कॉन्शियस होते हैं अपने लीडिंग brand के साथ उनके साथ डील करें।
आज एडिडास, प्यूमा, reebok जैसी कंपनी नहीं, बहुत सारी ऐसी कंपनी हैं जो सेम इंडस्ट्री में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के साथ market को लीड करती हैं। जैसे कोका कोला कंपनी भी अपने डिफरेंट डिफरेंट consumer के टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग अलग-अलग market share को कैप्चर करती है। आपको जान के आश्चर्य होगा कि कोका कोला कंपनी के डिफरेंट डिफरेंट product अलग-अलग brand से market में अवेलेबल हैं, जबकि consumer को लगता है वो सारे product एक दूसरे के कॉम्पिटिटर हैं। तो फ्रेंड्स, डिफरेंट डिफरेंट साइकोलॉजी के कंज्यूमर्स के लिए आप अपने product के डिफरेंट डिफरेंट रेंज निकालें, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स market में उतारें और इससे संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसके लिए आप मेरी टीम को भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो मिस ना हो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।